कुछ ही दिनों में दीपावली आने वाली है और दीपावली मन को शांत करती है। हमारे जो धर्म ग्रंथ है उनमें भी कहा जाता है कि दीपावली शुद्ध करती है, जीवन को शुद्ध करती है। लेकिन धीरे धीरे दीपावली रूप बदल रही है और उसका भी लोग कई विरोध कर रहे हैं। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कह चुके हैं कि दीपावली को अच्छे से मनाइए, लेकिन थोड़े जो हमें उन चीज़ों से भी दूरी बनानी है जो चीज़ें हमारे वातावरण को ख़राब करती हैं। लेकिन कई लोग ऐसे हैं जो कि कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में दीपावली शुद्ध हो और शुद्धता का एक सबसे बड़ा प्रमाण जो होता है वो गाय का गोबर भी होता है। हिंदू धर्म में जब बात करते हैं गाय के गोबर की तो बहुत पवित्र माना जाता है और एक संस्था देहरादून में ऐसी है जो गाय के गोबर से अपनी दीपावली को, यानी हमारी दीपावली को कुछ अलग करने जा रही है। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा, भगवान गणेश हैं, साथ में लक्ष्मी है, माँ लक्ष्मी, और इसके साथ ही थोड़े से और चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। ये धूपबत्ती, धूप है जो धूप पूजा में इस्तेमाल की जाती है, उसके साथ ही पूरी पैकिंग कर रखी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर स्वास्तिक भी है, यहाँ पर श्री गणेश श्री भी है, ओम भी है, जो चीज़ें दीपावली में इस्तेमाल होती है। तो आप सोच रहे होंगे इसमें खास क्या है। खास है गाय का गोबर। ये सारी की सारी चीज़ें गाय के गोबर से बनी हुई है। और जब गाय के गोबर की बात करते हैं, पहले भी मैंने कहा है कि एक पवित्र माना जाता है, हिंदुओं के जो आस्था है उस आस्था में गाय का गोबर बहुत पवित्र माना जाता है। घर में भी गाय के गोबर का इस्तेमाल किया जाता है। जब गणेश की पूजा होती है तो गाय के गोबर की इस्तेमाल की जाती है। आप देख सकते हैं कि इधर भी पूरे तैयारी हो चुकी है, इसी तरह से बनाए जा रहे हैं ये। और पूरी एक संस्था जो देहरादून में काम कर रही है, हिमवंत फाउंडेशन सोसाइटी है, ये ये पूरा काम कर रही है और कोशिश कर रही है कि इस बार की जो दीपावली हो वो शुद्ध भी हो और साफ भी हो, तन मन को भी साफ करे, साथ ही वातावरण को भी साफ करें। अध्यक्ष जी हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। मैम, किस तरह से ये पूरा का पूरा इंसेंटिव आपने लिया और सोचा कि इस बार गाय के गोबर बना, गाय के गोबर से जो है श्री गणेश और लक्ष्मी माँ बनाते हैं?
दरअसल हमारे भारतीय परंपरा में हम लोग दिवाली में नए नए शोपीस खरीदते हैं, दिवाली में अपने घर सजाते हैं। तो अब लड़ियों का चलन चल बढ़ चला है, तो हमने देखा कि कुम्हारों की जो दिए हैं वो भी अब कम बिकने लगे हैं और हम लोग एक संवेदनशीलता अब हमारी थोड़ा सा कम होने लगी है। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम लोग गाय के गोबर से दिए बनाएं, जैसे कि मोदी जी ने भी प्रमोट किया था। तो हम लोगों ने ये देखा कि लोग दिए इसलिए नहीं खरीदते हैं कि उसमें तेल डालना एक झंझट होता है, तेल डालना, बत्ती बनाना। तो हमने सोचा कि क्यों ना इसको मोम से भर दें और रेडी टू बर्न हो, सीधे घर ले जाएं और सीधा जलाएं।
अच्छा, तो इसमें मोम है ना कि इसमें तेल का ज़्यादा इस्तेमाल होगा, इसमें मोम।
नहीं इसमें हमने, हाँ जी, जैसे हम आपको दिखाते हैं अभी, हमने उन दियों को मोम से भर दिया है। तो जब वो मोम से भरे रहेंगे तो वो घर में ले जाएंगे, जलाएंगे भी।
तो एक तरह से उनको प्रमोट कर रहे हैं हम लोग कि कुम्हारों की मिट्टी के दिए भी चलें और गाय को संरक्षण मिले।
ये भी चाहिए। कॉस्ट इफेक्टिव भी है क्योंकि लोग जो सोचते हैं कि कहीं महंगे ना हो, किस तरह से हैं, तो क्या आम आदमी के बजट में है ये?
जी जी बिल्कुल, बहुत आम आदमी आसानी से बजट में है। ऐसे हम लोग शोपीस की चीज़ें बना रहे हैं, जैसे कि हम आपको दिखा सकते हैं, हमने शुभ लाभ बनाए हैं।
और क्या चीज़ आप लोग बना रहे हैं, और भी कुछ होगा? हाँ।
आप ये देखिए, हम अभी तो कुछ चीज़ें कलर करनी हम लोग देखा है कि कोई भी चीज़ें हंड्रेड परसेंट चीज़ों को रिसाइकल नहीं होता है, कुछ इधर उधर पड़ी ही रह जाती हैं।
हम्म।
और जैसे कि ये देख रहे होंगे आप, ये भी तो ये हम लोग ने सोचा कि गाय के गोबर से बनाएंगे, तो जो हम लोग अब यूज़ तो हो गए ना, यूज़ एंड थ्रो का जो अब चलन बढ़ गया, तो यूज़ एंड थ्रो के हिसाब से इस टाइप का आइटम बहुत बढ़िया है कि आपने अगर अगले साल फेंक भी दिया खेतों में, गमलों में, तो धरती को भी पोषण मिलेगा, नुकसान भी नहीं होगा पर्यावरण।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल।